कि यह उट्सव गैस कैसे आप सुभी लोग वैलकम बैक टू नेधर गेंपले वीडियो तो गैस आरे जम लोग दुबार से केंड ली जा रहे हैं फ्री फायर और गैस आज गैरी नारह में काफी सारे इन गेम गिफ्ट्स बेज़े हैं वन पंच मैन के अब आप लोग सोच रह पर जब लोग इसकी बैक स्टोरी जानोगे तब हवा खराब हुने वाली है मतलब क्यार यह जो बंदा है ना यह एक सूपर हीरो है इसके अंदर एक ऐसी पावर होती है कि अपने दुश्मनों को सिर्फ एक घूसे में मार सकता है तब ही इसका नाम वन पंच मैन है अब ऐसा नॉर्मल बंदा था इसको सब लोग परिशान करते थे तो एक दिन ऐसाय से बहुत ज़्यादा खुंदक चड़गी इसने बहुत प्रैक्टिस करें प्रैक्टिस करकरके ने इसके सर के बाल भी उड़ गए इसलिए मैंने भी से टकल बोला था और उसके बाद भाई यह बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाल आपको इस बात की गरंटी मैं देता हूं तो अगर आप लोगा वन पंच मैंन को जान चुके हो तो मैं आपको दिखाता हूं कि आखिरकार क्या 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 गिफ्ट्स मुझे फ्री फायर ने दी है एक तो इसकी आउट्फिट है बंडल स पैराशूट है बहुत कुछ है चलो सारका सारा दिखाता हूं बढ़ा उससे वहले ना कैस मुझे कमेंट में जाकर आप लोग यह जरूर बताना कि क्या आपने वन पंच मैं सीरीज मेरे बताने से पहले देख ली थी या फिर मेरे बताने के बात देख लिया तो यह कमेंट म जिबी तरह में आंकी तरफ में इह अपने gift है जिसमें सबसे बहले पना ईमोट आयम सायतामा और एक राए जह तकड़ा इमोत सीरीज में भी आउट्विट है वैसे और बाके यह जिनोज बैक पैक है चुक यार अभी तक का में सबसे फ्रीफार का सबसे बेस्ट बैक पैक है वाके सर्फ बोट भी काफी जदा बढ़ी है इसकी जो लाइट निकले बहुत सही है और उपर की तरफ में जो गिफ्ट्स है य यह अपना पैराशूट जो कि सची में काफी ज्यादा सही है तो यह कुछ अपने टोटल दस गिफ्ट है और मैं आपको दिखाता हूं कि और भी क्या क्या इवेंट्स आया है बट उससे बहले नहीं सभी को मैं एक्क्यूप करने वाला हूं क्योंकि बहुत जदा है यह बटोट से इसको भी हम लोग करते हैं अब कि मेरे को लुट बोक्स मिला था सर्फ भॉड भी मिला सब कुछ ही मिला वाई वन पंच मन का सब कुछ हम लोग अक्यूप करेंगा आप लोग ले सकते हो और कैसे लोगे वह आपको बताता हूं बट पहले मैं तो एक्क्यू यहां भी इमोट्स रहे गए तो इमोट्स को भी मैं क्यूप कर लेता हूं फटावट से पैरशूट भी हो गया तो अच्छा लोग आई सबीना फिलाल यहां पर मैंने अपने दोनों के दोनों इमोट्स को भी एक्क्यूप कर लिया है और लॉबी में तो यह काफी जादा बढ करना है और उनको कंपुलीट करने पर आपको यह वाली जो टिकट्स हैं मिल जाएगा तो जैसे मैंने दो में लिए साथ मिल जाएगा उसके भी देखो यहां पर ना तीन लेवल है तो थर्ड लेवल वाले में सारे रिवोर्ड हैं अब बाकी अपने लग के ओपर डिपेंड करता हैं मेरे पास काफी सारे टिकट्स हैं तो चलो इनको यूज करते हैं देखते हैं क्या मिलता है लो भाई किसमती बट फिर भी अपना लग आजमाना चाहतों मेरे लग अच्छा निया मुझे मालूम है आप लोग का निकला या नहीं निकला कमेंट में जाकर वो भी जरूर बता देना क्योंकि मुझे काफी जदा खुशी होती है मेरे छोटे भाई का तो वाई एक ही बार में बैक पैक नि निकला शहसे मेरे पास ओलर डिया इसलिए गेरी नवाले मेरे को दुबारा नहीं देना चाहरे लेकिन आपको मिल सकता है आपकी उपनी किसमत में डिपैंड करता है इसको हम लोग कैस जेली मिशन करकर कर सकते हैं और हां 23rd jan को तो यह इंटू 3x हो जाएगा तो और भी कैसा जाता है उबीना है अपनी मैच हूँ मेकिं और मैं दोका का ओँष में यदा डिया लग रहे है और काफी जादा बड़िया Лगों अफिध में का आवाले काफी जादा परिये बठाँ, शूपर हीरो वाली बात्चीत आ चुकी है, बट मैं पहली बार देख रहा हूँ, गंजा सूपर हीरो, नहीं काफिछारे सूपर हीरो है, बट ये कुछ जादा नेक्स लेवल है, ये नाच किसे ले रहा है, ये दूसरा क्रोनो कुछ जादा उस चल रहा है, एक मैं अच्छा का सा कहला था, सेकेंड रैंक पर आकर मर गया था, मेरे किल्स भी पांच ही थे, बट भी थोड़ा सा प्रेक्टिस कर रहा है, बट पहले मैं पता है यार जो एम अजिस्ट होता है, मैं उसको यार ओफ कर लिया है, ताकि मैं लोंग रिंज भी चला पहूँ, बा इसने पीछे बांध रगा है, सूपर हिरो वाला, वो काफी सही लग रहा है, अभी मैं पीक पे जा रहा हूँ, जो कि इस मैप का सबसे डेंचरस प्लेस आप लोग कह सकते हो, मेरे साब से तो भाई, पीक से ज्यादा डेंचरस, हाँ यह है, क्लोक टावर भी है, फेक्टरी मिल गई, बट यार, पिस्टल से मैं क्या ही मारूँगा, शौटगन मिली है, एक छोटी वाली शौटगन नहीं, यार, मेरे को एक अजॉल ट्रैफल चाहिए, उससे कुछ ना कुछ बढ़ी है, होप पाएगा, बट उससे पहले, एक सकेंड, शायद बंदे, बंदे गाईज मुँ तोड सकती है, यार, इस घर में एक भी गन्य है, मेरे साथ यासा क्यों होता है, ठीक है, यहाँ पर अपना लेवल वन हेलमेट मिल गया, भाई, पूरा इतना बड़ा घर है, यह पूरा खाली किसलिए है, कम से कम एक अजॉल ट्रैफल तो होनी चाहिए थी ना, उस वा हाँ, बंदा तो है, पड़ी, ओ भाई, पहले मैंने मिस कर दया था, अभी तुम्हारे भाई ने हेडशॉट ही दे दिया, सीधा, बता नि, शाय से हेडशॉट था, उनने देखा निया अडंग से, बड़ कोई नी, मर गया अच्छी बात है, अभी यहाँ पर थोड़ी पर वहाई, एक से किन रुक जाओ, थोड़ा साना साइड चलना पड़ेगा तो बड़ी आ रहेगा, वहाई, वहाई से कहीं से बड़ी पर पता ही नी चला, ठीक है, थोड़ा मैं ऊपर इसलिए आरा का हूँ ताकि जैसे वह उपर आएगा ना वैसे इसको मैं ठोग पहले बाहर चलता हूँ, इसकी क्रेट से मिरको आम उल गई, इसको मैं पूरा पागल बना दिया कि मैं गिड़की से बाहर आगे उपर आ गया, क्योंकि अभी नी पहले ना HP बढ़ेगी तो बड़ी आ रहेगा, बाकि यार यहाँ पर में कोई धंकि, यार MP40 मिल जाते हैं त लोंग रेंज ना, मतलब मिड रेंज में नहीं चल पाती, लोंग तो बात ही दूर है, इसकार उठा लेता हूँ, ठीक है, अब आ बिटा, बाहर के तरफ में ही था ना, इसका तो मूह थोड़कर आना बढ़ेगा, वही वैसे मेरे दो किल्स हो गई, और अपनी HP भी फुल हो बाकि MP40 लो भाई, नाम लिया, गन हाजर, MP40 मिल चुकी है, बट MO मैंने सारी अपनी वेक्टर से उड़ा डाली थी, तीन बंदे मैंने यहां पर मारे हैं, और I think में सबसे ठीक खाली हो चुका है, हो सकता है एकाज बंदा यहां पर और हो, बट 100% नहीं है, और गाईस पीछ यह एकशली रिपेर किट नहीं थी, यह अपग्रेड वाला होता है, इस अपग्रेड भी हुजाते हैं और रिपेर भी हुजाते हैं, ठीक है, भी फिलाल यहां पर न मेरे को निकलना पड़ेगा, लेकिन इसकी खास बात ही होती है, कि यह ना हमेशा ओपन फिल्ड में ही पड़ेगा, पीछ से थोड़ अप होती, यहां पर में को ना कोई भी नजर नहीं आ रहा है, इस जगह से फाइरिंग तो हो रही थी, या तो यहां से भाग गए है, या फिर उन्हें मार चुका हूँ, क्योंकि वो भाग कर मेरी तरफ आया तो रहे थे काफे सारे बंदे, औ उनको मैंने मारा भी था, तो गाइस दिखो भी ना फिलाल मैंने इस वाली साइट पर तो चेक कर ले है, जहां से फाइरिंग हो रही थी, अभी ना फिलाल इधर कोई भी नहीं है, तो मैं काम करता हूँ जल्दी से ना दूसरी साइट पर चलता हूँ, वहां पर शाय से वहां पर फ्लोटेंगे, उसमें से अराम से मिल जाना है, और AWM चला है, वहां एक सकिंड गे कुन मारा, हेलो भाई, पीछे से पड़ी कहीं से, वहां भाई भाई यहां पर है नहीं में छुपके बैठा हूँगा था, एक सिंड यार दिख तो नहीं रहा मारा कहां से, इतना वहां भाई, MP40 थे नहीं में डामना, हमनी AK47 गया है, इसके 110 का डामज पड़ गया था, ठीक है, जल्दी से आपर लूट तो भाई, इतनी सौरी SMG के आमो लेके घूम रहा है, और अभी मेरे पस वैसे मैंने दोनों की आमो ठाली है, दोनों की जरूरी है, जरूरी नहीं है क इतनी गाड़ी में बैठ कर निकल लेते हैं, सीधा जोन के ओर अंदर, मतलब मैं जोन के अंदर तो हूँ, पर ना भी मैं एनिमीज धूनना चाह रहा हूं, तो सामनी की तरफ में ड्रॉप हो रहा है, वहां पर चलते हैं, क्या बता में, वहां पर कोई ने कोई एनिमीज तो मिल जाए, अगर एनिमीज ना मिले तो एट लिस्ट उस टॉप में से मेरको M249, या फिर AWM, या फिर मतलब कोई बढ़िया सी गन मिल जाए, ठीक है, जल्दी से इसको लूटते हो, भाई सब डॉप, एक सिकिंड, कौन मारा, हलो, पता ही नहीं चला, हाँ तो मैं यह कहने च एक तम पूरा गाड़ी स्टेरिंग मोड के टक्कर मारी जाएगी निकल या से, भाई मेरको मारे गाए, भाई मारे के भाग रहा था, तुम्हारे भाई ने टक्कर ही दे दे इसके, ठीक है, तो यह यहाँ पर एक और एक और दोप नहीं लूटने वाला, यहां से निकलते, उधर एक और ट्रोप आया, ठीक है, वैसे मैं सोच रहा था कि एक बार ही चल लेते हैं उस पर, अभी सामने ताजा ताजा ड्रॉप गिरा है, जो कि लूटेट भी नहीं होगा, वहाँ पर चलते हैं, वहाँ पर और एनिमी भी आएंगे, उनको भी मू तोड़ेंगे, गाड फायर तो दिको इधर से हुआ है, मैंने मैप में भी देख लिए और मेंको साउंड भी आया है, पर एनिमी मेरे को घर के अंदर नजर भी नहीं आ रहा है, नहीं मेरे को बिल्कुल साउंड, ओ वो रहा सामने, जमीन पीते रहते हैं, या नहीं नहीं, MP40 से मैंने गलत पायर क करेगा, भाई, मैं 100% के उड़ता, इसके हरकते बतार दी, कवर लेनी की बजाए मेरे से लड़ने आ रहा है, ओपन में हीलिंग कर रहा था गदर बजाया, अम मैं हील करूंगा, ठीक है, लट्स गो, तुम्हारे भाई ने एकदम किलसा दी वाई उस बंदे की, वो उसको लेकर चलता हूं, यह बंदे का ध्यान उसके उपर भी था, यह अगली फाइट उससे करने जा रहा था, और एक बार में बिचारा दो फाइट लेने के चक्कर में मारा गया, बाकी यार, उधर एक और ड्रॉप आया है, बट मिर को यार एनिमी नहीं दिख रहा है, इसने फा मैंने सही करा भाई, इसको मैं को पता था, तेज तक करने क्योंकि गाड़ी कमी स्पीड में थी, वो दुबारा खड़ा होगा, मुझे पता था, और मैंने उतर के MP40 हो जा थी, यह एक दम अभी तक करना, बेस्ट गिल था बहुत गलत लेवल मारा, इधर भी थोड़ा ही थो जल्दिस हम लोग आगे चलते हैं, ओ भाई, यहां तो काफे सारे अनिमीज है, यहां पर मैप में डॉट बन कर आ रहा है, तीन चार अनिमीज यहां पर है, और फाइरिंग भी हो रही है, यह तो गए, एक सेकें, यह उपन फिल्ड में लड़ाई करेगा, इसके टककर ही यहां पर है, और एक और यहां पर है, बट मेरे को पता नहीं है, कहां पर है, वो शाय से नहीं घर के अंदर होगा, क्योंकि अगर वो भी ओपन फिल्ड में नजर आता है, तीन तीन बंदें की जगा पर बैट होए, तो मैं साइड आएं पर बोज गया, अब लेकिन कहीं है तीसरा वाला बंदा मेरे को लुड़का दे, इसको भी गाड़ी से मारूगा भाई रुख जाओ को यहां यहां यह घर के अंदर होगा बाहर होता था तो भी तक इसको मैं एक्सिरेंट करी चुगा होता, ठीक है यह रहा, आप इटाजा, ओ नहीं भाई, कंपे में बिड़क रुख जाओ, रुख जाओ, रुख जाओ, रुख जाओ, रुख जाओ, यह एक शेकिन में इसको बना डाला, जल्दी से गाइस, हम लोग यहां से निकलता है, विजादा बंदे भी अलाइव नहीं है, अपने दस स्किल्स हो चुके हैं वाई, घतरनाक, तो चलो गाईस, अ इस गाड़ी की न, इतने जादा बंदों ने गोलियां मारी थी, तो हेल्ट एकदम कम हो चुकी थी, तो अगर यह आखरी बंदा के उस पर गोली मार दे तो गाड़ी ब्लास्त हो जाती, तो मैं बे मतलब मर सकता था, तो चलो गाई सबीना, फिलाल धीरे धीरे करके जोन और भी चादा छोटा हो चुक है, लेकिन वो चो लास्ट अइनमी है न, मेरे को कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा, मैंने पूरे का पूरा पीक चेक कर लिया, पीक के पीछे वाला एरिया चेक कर लिया, और सामने वाले एरिया से तो मैं आ ही रहा था, मुझे नहीं मालूम आकिरक बना यहीं कहीं है, रुक उसके पहरों के वाल जाई है, और लेस गो, निकाल यहा, बाई, या गंदा हो आ रहा रहा भाई, लेस गो गाई, अपना 11 गिल्स के दाथ नहीं बूया निकाल दिया है, तो चालो भाई, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, अगर आपको यह लाइक कर देना, इस वीडियो पर मैं एम करता हूँ, छे लाक लाइक के लिए, तो फ्री फार आर्मी, जल्दी से जाओ, लाइक का पटन दबा के गोल कम्प्लीट कर दो, और जो भी चैनल में नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब करना, बिलको नो भूलना, मुझे कर जर बताना, तो ओके गाइस, आज किस वीडियो में इतना ही मिलते हैंगी, वीडियो में गुड़ बाई